आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। कैसा मेरे यूट्यूब फैमिली, आपके सारे अच्छे होंगे। तो सबसे पहले तो wishing you a very happy birthday virat kohli, king Kohli, क्योंकि आज है हमारे किंग कोहली जी का बर्थडे। तो बर्थडे बॉय आपके लिए आ, हमारे पास कोई भी गिफ्ट नहीं है, सिर्फ दुआओं के सिवा, और इससे बड़ी गिफ्ट और कुछ हो भी नहीं सकती है। तो virat kohli आपको हमें उल्टा गिफ्ट देना है कल के मैच में, क्योंकि कल का जो मैच होने वाला है ना, बहुत ही जिम्बाब्वे के साथ वो जो मैच होने वाला है वो आप हमें जीत कर गिफ्ट आप हमें देने वाले हैं और खुशियों वाले गिफ्ट देने वाले हैं। तो I hope कि पूरे वर्ल्ड में आपके लिए दुआएं होती होंगी और आप खुश रहो हमेशा। यही सारे इंडियंस की दुआएं हैं और आप हमेशा इसी तरह खेलते रहो हमारे लिए, हमारे देश के लिए और अपने लिए भी। तो once again happy birthday to you. तो दोस्तों कल का जो मैच होने वाला है, जो भी है बीपी के पेशेंट, ब्लड प्रेशर के पेशेंट, दिल के मरीज, वो ज़रा अपने दिल पे कंट्रोल करके ही मैच देखें, क्योंकि कल बहुत बड़ा दिन है। आ, इस वर्ल्ड कप का सुपर लीग जो मैच हो रहा है वो कल लास्ट डे है और तीन तीन टीमें नहीं छः टीमें आपस में भिड़ने वाली हैं। जद्दोजहद लगी है कि वो वर्ल्ड कप के semifinal में पहुंचे। तो इधर नीदरलैंड और बांग्लादेश की उम्मीदें तो बहुत कम है, लेकिन India, South Africa and Pakistan, इन तीनों की उम्मीदें बरकरार हैं। और कल का जो मैच है ना वो बहुत ही आ, दिल को आ, बिल्कुल काबू पे रख कर ही देखना होगा, क्योंकि बहुत ज़ोरदार मैच होने वाला है। सारी टीमें एफर्ट लगाएंगी कि कल का मैच वो जीत जाएं। तो इसी उम्मीद के साथ कि हमारा इंडिया हमारा semifinal में पहुंच जाए, क्योंकि अभी तो रैंकिंग आ, मतलब पॉइंट्स टेबल पर इंडिया नंबर वन है और अगर कल का जो मैच होने वाला ना वही डिसाइड करेगा कि इंडिया नंबर वन पे रहता है या नंबर टू पे। तो इंशाल्लाह इंडिया बहुत अच्छा खेलने वाली है और कल मैच जीतने भी वाली है। अभी मैं बात करूंगी, आज virat kohli का बर्थडे है तो भी उन्होंने बहुत नेट में प्रैक्टिस करी है, क्योंकि जितने सारे भी वीडियोस आ रहे हैं उसमें virat kohli को बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस करते हुए देखा गया है। virat kohli क्या मतलब सारी टीमें पूरी अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर रही हैं ताकि कल का मैच जो है ना इजीली जीत जाए। इतना आसान तो नहीं, जिम्बाब्वे की टीम भी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेहतर है और वो कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान को भी हराया है और पाकिस्तान जैसी टीम को हराया है, ये कहना होगा, और इंडिया को भी टक्कर दे सकता है वो टीम। तो इसी वजह से प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। और हमारी टीम तो खैर माशाअल्लाह है, virat kohli का बल्ला जब जब चलेगा तो माशाअल्लाह टीम हमारी ज़रूर जीतने वाली है। तो semifinal में कल हमारा दिन होगा और हम इंशाअल्लाह semifinal में ज़रूर पहुंचने वाले हैं। बस दुआएं करिए अल्लाह से, भगवान से, और सारे लोग बस यही प्रेयर करें कि हमारा टीम, हमारी टीम semifinal खेले, semifinal के बाद फाइनल भी खेले और वर्ल्ड कप हमारा हो। तो आज एक बहुत बड़ी खबर भी है, क्योंकि australia ना हार चुकी है आ, मतलब आउट हो चुकी है इस वर्ल्ड कप से और बिल्कुल सब कुछ उलटफेर हो गया। पता नहीं यहाँ पे जो मैचेस हो रहे हैं ना इस वर्ल्ड कप में बिल्कुल कोई कह नहीं सकता था। Australia जैसी टीम भी आ, इस तरह से आउट हो जाएगी वर्ल्ड कप से ये किसी ने नहीं सोचा था क्योंकि सबसे मज़बूत दावेदार Australia की टीम ही थी क्योंकि वो इतना बेहतर डिफेंडिंग चैम्पियन भी है वो पिछला वर्ल्ड कप उसी ने जीता था और इस बारी लेकिन वो semifinal तक भी नहीं पहुंच पाई। कल अफ़गानिस्तान से हार गई थी सॉरी हारी नहीं थी बट सिर्फ चार रनों से जीती थी और आज श्रीलंका जब इंग्लैंड से हार गई तो बिल्कुल Australia बाहर हो चुकी है वर्ल्ड कप से। तो देखते हैं आगे क्या होता है। तो आगे और भी बहुत कुछ है तो बने रहिए पूरे वीडियो में और देखते रहिए कि मैं आपको क्या क्या जानकारियाँ देती हूँ कौन कौन से अपडेट्स हैं क्रिकेट से रिलेटेड। तो बने रहिए वीडियो में। Thank you so much.
So guys, Australia की टीम अभी फ़िलहाल बाहर हो चुकी है world cup T twenty world cup से। डिफेंडिंग चैम्पियन होते हुए भी semifinal तक भी क्वालिफाई नहीं कर पाई ऑस्ट्रेलियन टीम और इंग्लैंड की टीम ने श्रीलंका को हरा हरा के क्वालिफाई कर लिया है। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, अपनी राय ज़रूर कमेंट में दें कि ऑस्ट्रेलियन टीम डिफेंडिंग चैम्पियन होकर भी आउट हो गई। और अभी इंडिया के लिए दुआ करें ताकि कल का मैच इंडिया जिम्बाब्वे से जीत जाए और semifinal में क्वालिफाई कर जाए। तो हमारी इंडिया के लिए ढेर सारी विशेष और virat kohli को वंस अगेन Happy birthday और टीम इंडिया फिर से कब लेके आए इसके लिए दुआ करें। Thank you so much for watching. Thank you.
तो आज Australia की team cricket T20 world cup से बाहर हो चुकी है क्योंकि आज इंग्लैंड ने श्रीलंका को हराकर Australia को भी बाहर का रास्ता दिखा दिया है और ख़ुद इंग्लैंड क्वालिफाई कर चुका है ग्रुप ए के पॉइंट्स टेबल पे वो सब सेकंड नंबर पे आ चुकी है और वो क्वालिफाई कर चुकी है semifinal के लिए। तो डिफेंडिंग चैंपियन Australia का बाहर हो जाना ये कितना सही है कितना गलत है ये आप कमेंट में आके ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.